हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं बबीता। तो देखिए, आज बनाने वाली हूँ मैं कढ़ाई पनीर। तो आइए पनीर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कटोरी दही का इस्तेमाल किया है। उसके बाद काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल तीखी मिर्च, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच से ज़्यादा गरम मसाला और ये कसूरी मेथी। इसको अच्छे से हाथ से मिलाकर जब डालेंगे। और ये नमक, नमक स्वाद के अनुसार। अच्छे से इस मसाले को दही में अच्छी तरह से मिलाएंगे। जब तक मिलाएंगे जब तक ये दही ना फैट जाए और मसाला दही में अच्छे से मिक्स ना हो जाए। अच्छी तरह से फेंटना है इसको, अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो देखिए दही और मसाले अच्छी तरह से मिल गए हैं। तो इसमें मैं ऐड करूँगी ये मोटी कटी हुई प्याज, एक मीडियम साइज़ की प्याज थी, और ये एक टमाटर, और ये दो कटोरी पनीर का इस्तेमाल करने वाली हूँ मैं। ये वज़न में ये 500 ग्राम पनीर है। अच्छे से करना है इसको मिक्स। तो देखिए मिक्स हल्के हाथों से ही करना है ताकि जो ये हमारा पनीर है ये टूटे नहीं और मसाले में ना मिल जाए, क्योंकि पनीर बहुत सॉफ्ट होता है। तो देखिए बाद में मैंने ये एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट, तीन से चार हरी मिर्च, इनको भी अच्छे से मिलाना है। तो देखिए अच्छे से मिल चुका है ये। उसके बाद ये ऑयल, तेल को गर्म करके ठंडा कर लिया था। इससे और जो पनीर है उसका जो तेल डालने से पनीर का जो स्वाद है और बढ़ जाता है। तो देखिए अच्छे से कर लिया मैंने ये मिक्स। तो आइए देखिए कढ़ाई गर्म होने रख दी है मैंने और इसमें थोड़ा सा तेल डालूंगी मैं। उसके बाद जो पनीर था उसको इसमें फ्राई करने वाली हूँ। ज़्यादा फ्राई नहीं करना हमें, तीन से चार मिनट के लिए इसको फ्राई करेंगे।
तो देखिए आज बनने वाला जिस तरह से होटल पे पनीर बनते हैं, बहुत ही टेस्टी पनीर, एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है ये, और ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, थोड़े गाढ़े दही का ही इस्तेमाल करें आप। वो बॉयल आ गया है। तो देखिए अब मैंने दूसरी कढ़ाई रख दी है, इसमें थोड़ा तेल डालूँगी। अब बनाते हैं हम ग्रेवी पनीर की। तो ग्रेवी बनाने के लिए देखिए सबसे पहले तेल में मैंने खड़े मसाले, एक चम्मच जीरा। और ये प्याज और लहसुन का पेस्ट अच्छे से फ्राई करना है। तो देखिए इसके बाद मैं लहसुन और अदरक एक चम्मच अच्छे से फ्राई करूँगी और चलाते रहना है ताकि जो लहसुन होता है वो जल्दी से कढ़ाई में लग जाता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये लाल तीखी मिर्च एक चम्मच और आधी चम्मच हल्दी, अब इसको और ये आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च जल्दी से इसको फ्राई करना है। इससे क्या होता है, सब्जी का कलर अच्छा हो जाता है। तो देखिए ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर थे, उसकी मैंने ये प्योरी बना ली है। अच्छे से फ्राई करना है। मसाला देखिए अच्छी तरह से फ्राई हो रहा है। अब इसमें मैं ये मटर, ताज़ी मटर है, इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई करूँगी। और उसके बाद में नमक एक चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार, नमक पहले भी डाला हुआ है। और यहाँ पर जो पनीर फ्राई किया था मैंने वो ऐड करने वाली हूँ। तो देखिए मैंने अलग से पानी का इस्तेमाल नहीं किया है बिल्कुल भी, जो मसाले में पानी था वही इस्तेमाल किया है। तो अच्छी तरह से हल्के हाथ से चलाएंगे हम ताकि जो हमारा पनीर है वो टूटे नहीं और बिल्कुल अलग-अलग उसके पीसेस दिखें।
तो देखिए है ना बिल्कुल ढाबे स्टाइल कढ़ाई पनीर, एक ज़रूर, एक बार ज़रूर ट्राई करें घर पर ये रेसिपी, बहुत ही टेस्टी और स्वाद लगेगा। तो देखिए थोड़ी देर के लिए ढक देती हूँ, दो से तीन मिनट के लिए ढक दिया मैंने। अब देखते हैं तो देखिए पनीर हमारा रेडी है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।